Question number twenty four which of the following statement is true सही स्टेटमेंट को यहाँ पर ढूंढना है। स्टेटमेंट ए है in Alstonia petiole expand become green synthesize food वो प्लांट जिसमें पिटियोल एक्सपैंड ग्रीन फोटोसिंथेसिस करके फ़ूड बना रहा है, क्या वो एल्स्टोनिया था क्या? नहीं। वो जो प्लांट था, उस प्लांट का नाम क्या था? ऑस्ट्रेलियन अकेशिया। ऑस्ट्रेलियन अकेशिया या अकेशिया ऑरिफ्यूलिन। तो ये ऑस्ट्रेलियन अकेशिया अकेशिया ये प्लांट था और इसमें जो पिटियोल थी वो एक्सपैंड होके मॉडिफाई हो रही थी। इस कंडीशन को हमने क्या नाम दिया था? फाइलोड। तो ये गलत हो गया। Leaves are modified into tendrils for climbing in pumpkins. नहीं, हमने जब स्टेम मॉडिफिकेशंस के क्वेश्चंस को देखा था तो उसमें यहाँ पर जो ये स्टेम थी, स्टेम पे जो एक्सिलरी बड थी वो मॉडिफाई हो रही थी टेंड्रिलर स्ट्रक्चर में। तो लीफ मॉडिफाई नहीं हो रही है, स्टेम की जो एक्सिलरी बड है these are getting modified into tendrils for climbing in pumpkins, तो ये भी गलत है। Imbricate aestivation of petal occurs in flower of Calotropis. Imbricate aestivation नहीं है, वेलवेट एस्टिवेशन है जो कैलोट्रोपिस में पाया जा रहा है, जिसमें जो पेटल्स हैं वो एक पेटल दूसरे पेटल्स में इस तरीके से अरेंज होती हैं कि उनके जब मार्जिन्स जो है जस्ट टच करती हैं, एकदम टच नहीं करती, जैसे एक पेटल देन दूसरी पेटल देन तीसरी पेटल। तो ये कंडीशन हो जाएगी इम्ब्रिकेट की नहीं, ये हो जाएगी किसकी, वेलवेट एस्टिवेशन की। तो इम्ब्रिकेट नहीं जाएगा, क्या जाएगा, वेलवेट। ये गलत हो गया। देन इसके बाद statement D, in palmately compound leaves the leaflets are attached to a common point, और वो क्या होता है, बेस या पिटियोल। तो अगर हम बात करें पामेटली कंपाउंड लीफ के बारे में, जैसे कि ये एक पिटियोल, अब इसमें जो लीफलेट्स हैं, जनरली हम बात कर रहे थे पिन्नेट वाले में ऐसे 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 इधर उधर लीफलेट्स लगी हुई थी, लेकिन यहाँ पर एक कॉमन पॉइंट है और इससे ऐसी लीफ निकल रही हैं या लीफलेट्स निकल रही हैं कुछ इस तरीके से। तो ये कंडीशन क्या हो जाएगी, पामेट। सिर्फ एक कॉमन पॉइंट से हमने सारी लीफलेट्स को निकाल दिया या अटैच कर दिया, ये कॉमन पॉइंट। तो ये कंडीशन क्या है, पामेटली कंपाउंड लीव्स की है। ये सारी लीफलेट्स हैं जो कि एक कॉमन पॉइंट से अटैच है, अलग-अलग पॉइंट से अटैच नहीं है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी।